Hello everyone, welcome to Odisha traders, a chart master group. तो वेडनेसडे के लिए जो इंट्राडे कॉल सबको दिया था, आप देखे होंगे, एक्चुअली दो कॉल दिया था। तो ये दो कॉल में आपको अच्छा खासा मूवमेंट कॉल देखने को मिला, ठीक है। तो THURSDAY के लिए यानी एक्सपायरी डे के लिए वीकली एक्सपायरी आज है, तो आज के लिए दो इंट्राडे कॉल्स मैं आपको बताऊंगा। तो पहला वाला जो कॉल्स रहेगा वो रहेगा coalindia और दूसरा जो कॉल रहेगा वो रहेगा hindustan copper. तो चलिए ये दोनों स्टॉक्स का TECHNICAL ANALYSIS अब देख लेते हैं और इसका जो entry point, target and stop loss ये भी डिटेल में डिस्कशन कर लेंगे। तो पहले चलते हैं coalindia का स्टॉक में। तो coalindia का स्टॉक अगर आप देखेंगे, मैं यहाँ पे एक ड्रा करके रखा हूँ, एक लॉन्ग पोजीशन ड्रा करके रखा हूँ। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपका एंट्री पॉइंट रहेगा one fifty nine, sorry one forty nine to one fifty one का रेंज पे रहेगा और आपका जो स्टॉप लॉस यहाँ पे रहेगा वो रहेगा आपका 148 का स्टॉप लॉस यहाँ पे रखना है। और ये जो स्टॉक है आपको आज के लिए 155 तक मूवमेंट आपको दे सकता है। तो आपका एंट्री पॉइंट कहाँ रहेगा फिर से मैं बता देता हूँ, 151 टू 150 का रेंज में रहेगा और स्टॉप लॉस जो रहेगा 148 का, मतलब 2-3 रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा। और टारगेट जो आपको मिलेगा कम से कम 4-5 रुपये का टारगेट आपको मिल सकता है। अगर ये स्टॉक ये वाला पॉइंट को ऊपर चला जाता है तो आपको 157 का टारगेट भी देखने को मिल सकता है। तो ये था पहला वाला स्टॉक। तो चलिए दूसरा वाला स्टॉक जो है उसको भी एनालिसिस कर लेंगे। तो दूसरा वाला जो रहेगा hindustan copper, ऑलरेडी मैं कल इसका कॉल दिया था, स्टॉक अच्छा मूवमेंट दिया, मतलब पहला टारगेट के तरफ आपको मूवमेंट दिया है। इसके बाद थोड़ा कंसोलिडेट हो रहा है यहाँ पे। तो आपका यहाँ पे जो एंट्री पॉइंट आपका रहेगा वो रहेगा लगभग 126 के करीब रहेगा। तो आपका टारगेट जो आज लगभग 132 तक जा सकता है, लेकिन पहला वाला जो टारगेट आपका रहेगा वो रहेगा 130 का और इसका बाद आपका जो टारगेट मिलेगा 133 का मिल सकता है। तो आप पहले वाला टारगेट में भी निकल सकते हैं क्योंकि मार्केट बहुत वोलाटाइल है आजकल, तो आपको थोड़ा छोटा प्रॉफिट के साथ निकल जाना है। अगर आप बड़े के लिए जाते हो तो आपको स्टॉप लॉस को ट्रेल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस आपका रहेगा 123 टू 24 रहना है। तो सेफ स्टॉप लॉस जो रहेगा 123.15 का रहेगा। तो इसके हिसाब से आपका रिवार्ड भी थोड़ा बड़ा रहेगा, मतलब 3 रुपये का आपका अगर स्टॉप लॉस रहता है तो लगभग आपका 5 रुपये का आपका टारगेट यहाँ पे आपको आज के लिए मिल सकता है, क्योंकि मार्केट यहाँ पे एक फ्लैग पैटर्न जैसे बनाया है। आप देख सकते हैं ये जो पैटर्न अभी बनना है ये रेंज से ये रेंज, तो ये जो अमाउंट है मतलब one one six two one twenty three का जो रेंज है या ट्वेंटी फोर का जो रेंज है, ये वाला रेंज आपको ऊपर भी देखने को मिल सकता है। मतलब सात आठ रुपये का अपसाइड मूवमेंट आपको हमारा जो पैटर्न के हिसाब से आपको आज के लिए देखने को मिल सकता है। तो ये था दो कॉल्स, एक आपका coal India and hindustan copper। तो ये जो दो स्टॉक में आप मेरे हिसाब से जो मैं आपको target stop loss entry point दिया हूँ, इसके हिसाब से आप एंट्री कर सकते हैं। तो thank you, thank you for watching our video.